So hello students and welcome to Shree Live Classroom. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। क्लास 10th के स्टूडेंट के लिए हमारी आज की क्लास है। इस क्लास में हम बात करने वाले हैं chapter 12th section physics of science, और उसमें हम बात कर रहे थे electricity and this is the part fourth, यानी कि तीन पार्ट में पहले इसके पढ़ा चुका हूं। जो वीडियोस जो हैं इस क्लासेस की, इन क्लासेस की, तीनों क्लासेस की आपको हमारी रनिंग प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। You can check out and without wasting any further time let's continue over here. As per I said that this class is for the class 10th chapter 12th electricity and the part 4th it is, and here we will discuss the electric circuit properties. जो हमने recent class में part third में जो हमने शुरू किया था, हम उसी को continue करने वाले हैं। तो हम देख लेते हैं, एक बार थोड़ी सी नजर मार लेते हैं कि पार्ट थर्ड में हम कहां पर थे। जस्ट इससे पहले वाले स्लाइड में हमने डिस्कस किया था पूरा का पूरा Ohm's Law और रेजिस्टेंस R के लिए हमने उसकी यूनिट निकाली थी which is the ohm. अब रेजिस्टेंस से ही हम कंटिन्यू करते हैं, वही सर्किट एसेंशियल्स क्या क्या होते हैं क्या नहीं होते हैं। So let's get started over here. हमने बात की यहां पे रेजिस्टेंस की, तो रेजिस्टेंस एक्चुअल में रेजिस्टेंस की यूनिट हम डिस्कस कर चुके हैं और अब हम उससे आगे बढ़ते हैं एंड उससे आगे हम बात करेंगे, एक नाम आता है हमारे पास में कुछ factors affecting resistance of a conductor, कि वो कौन कौन से फैक्टर हैं जो रेजिस्टेंस के ऊपर फर्क डालते हैं। हो सकता है कि रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ जाए या हो सकता है कि रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा कम हो जाए। तो हम बात कर रहे हैं उन्हीं फैक्टर्स की। तो देखो फैक्टर्स की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहला जो फैक्टर आता है, वेरी फर्स्ट फैक्टर आता है, वो आता है length of a conductor. Length of a conductor. Nature की बात करूं तो लेंथ ऑफ ए कंडक्टर की जो रेजिस्टिविटी होती है वो हमेशा होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या कहा मैंने? मैंने कहा कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। मैथमेटिकली लिखूं तो कैसे लिखूंगा? मैं लिखूंगा रेजिस्टेंस R जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा लेंथ L के, where length is the L is the length of the conductor. For example हम मान लेते हैं कि जैसे कि आपको कोई ट्यूब में से निकल के जाना है, ये कोई रास्ता है, ठीक है, ये हम कोई सुरंग इमेजिन कर लेते हैं, दो हम अलग अलग सुरंग इमेजिन कर लेते हैं, एक बड़ी और एक छोटी है, ठीक है। अब आप यहां पे खड़े हैं एंड आपको क्या करना है, यहां से क्रॉस करके जाना है। तो एक सुरंग आपसे ज्यादा बड़ी है, दूसरी सुरंग जो है वो रिलेटिवली लेंथ में छोटी है, ठीक है, लेंथ में छोटी है, एक लेंथ में बड़ी है। तो बेटा जाहिर सी बात है, जब आप बड़ी सुरंग में से निकल के जाएंगे, दूसरे एंड तक जब आपको पहुंचना होगा, तो जाहिर सी बात है जितनी बड़ी सुरंग होगी आपको उतनी ही ज्यादा परेशानी उठानी पड़ेगी उसमें से पास होने के लिए। अगर छोटी सुरंग होती है तो आपको क्या करनी पड़ेगी, कम परेशानी उठानी पड़ेगी। इस परेशानी को, इस अवरोध को या जो विरोध यहां हो रहा है उसको हम बोलते हैं रेजिस्टेंस। और उसी तरीके से जब करंट को पास करना होता है किसी वायर में से, तो वायर जितनी ज्यादा लंबी होगी करंट को उतनी ही ज्यादा प्रॉब्लम जो है उसके टाइम में फेस करनी रहेगी। तो रेजिस्टेंस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एल के। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, सेकंड फैक्टर की बात करते हैं। इसके बाद में लेंथ ऑफ कंडक्टर के बाद में सेकंड फैक्टर आता है, वो आता है cross section area. That is what the cross section area. देखो क्रॉस सेक्शन एरिया की जब बात आती है तो क्रॉस सेक्शन एरिया के कैसे प्रोपोर्शनल होता है, इसके हमेशा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली कैसे कि resistance R that will be inversely proportional your directly proportional 1 by A, area के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। कैसे? ऐसे जी बिल्कुल। क्रॉस सेक्शन एरिया की जब बात करते हैं तो क्रॉस सेक्शन एरिया किसे कहते हैं? क्रॉस सेक्शन एरिया कहते हैं जैसे कि मान के चलते हैं हमारे पास में ये कोई सिलेंडर है, यहाँ पे मैं कोई सिलेंडर अज्यूम करता हूं कि ये हमारे पास में कोई सिलेंडर है, ठीक है, जिसके एंड कुछ इस तरीके से मुड़े हुए हैं, ठीक है, ये इसके एंड है। तो क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है कि जो सामने से हमको दिखेगा, अगर इस सिलेंडर को मैं सामने से देखूं तो कैसा दिखेगा, ऐसे सर्कल मेरे को दिखेगा। तो इसके कैसे इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मान के चलता है कि आपको उसी ट्यूब में से निकलना है। एक तो ट्यूब आपके पास में से बड़ी सारी है, मोटी सारी है, दूसरी ट्यूब आपके पास में पतली सारी है। अगेन सेम चैलेंज कि आपको एक एंड से शुरू करना है एंड दूसरे एंड पे जो है आपको यहां से पास करना है। तो बच्चा जो मोटी ट्यूब होगी, जो ज्यादा मोटी ट्यूब होगी, आप उसमें से ज्यादा आसानी से पास कर पाएंगे। सेम चीज रेजिस्टेंस के साथ होती है कि जितने ज्यादा एरिया होगा रेजिस्टेंस उतना ही कम हो जाएगा, उतने ही ज्यादा सही तरीके से जो करंट है वहां से पास कर सकता है। थर्ड पॉइंट की बात करते हैं। इसके बाद में थर्ड पॉइंट क्या आता है? थर्ड पॉइंट थोड़ा सा टेक्निकल है, उसमें आता है temperature of conductor. Temperature of conductor, और टेम्परेचर ऑफ कंडक्टर के ये जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है डायरेक्ट प्रोपोर्शन में, यानी कि उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी resistance R directly proportional to temperature T। कैसे होता है देखो, मान के चलते हैं ये हमारी कोई कंडक्टिंग वायर है, ठीक है, एक बार के लिए इसे आपने क्या मान लिया, हमारी कंडक्टिंग वायर मान लिया। और इस कंडक्टिंग वायर में क्योंकि दुनिया के हर एलिमेंट के लिए हम ये कहते हैं कि वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है, तो जाहिर सी बात है इसके अंदर भी इसके पार्टिकल होंगे छोटे छोटे। जैसे यहां पे आप ये छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं आप देख पा रहे हो, ठीक है। अगर हम मान लेते हैं कि टेम्परेचर क्या रहता है, नॉर्मल टेम्परेचर रहता है जिसमें कोई चेंज नहीं आएगा। टेम्परेचर क्या मान लेते हैं, नॉर्मल मान लेते हैं। और उस केस में अगर इसमें से करंट को पास करके जाना हो, ये हमारा करंट I है जिसको पास करके जाना है इसमें से, तो वो यहां से क्या है कि आसानी से यहां से पास होके चला जाएगा, बहुत ज्यादा उसको फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर टी जो है हमारा, जैसे जैसे क्या कहा, टेम्परेचर जो टी है वो जैसे ही हमारा हाई हो जाएगा, थोड़ा सा मैं इरेज कर देता हूं यहां से इसको, ये आई लिख दिया मैंने, okay, leave it all the way.
I mean by the way, okay. <laughs> तो टेम्परेचर T हमारा जैसे ही हाई होगा, तो हाई होते ही क्या होता है, हाई होते ही ये जो पार्टिकल है ये इस जगह रुकेंगे नहीं, कोई इधर घूमने लग जाएगा, कोई उधर भागने लग जाएगा, ये इधर भागने लग जाएगा, वो उधर भागने लग जाएगा। तो जब ये सारे अलग अलग जगह भागने लग जाएंगे तो इन सब के भागने की वजह से होगा क्या, इन सब के भागने की वजह से my dear ये जो करंट यहां से पास करके जा रहा था, अब इसको ज्यादा प्रॉब्लम आएगी, अब इसको पास करने में ज्यादा दिक्कत जो है इसके साथ में आने वाली है। लास्ट इसका पॉइंट मैं डिस्कस कर लेता हूं, बहुत ही कॉमन सा और बहुत ही सीधा सा पॉइंट है, that is nothing but the nature of conductor. Nature of conductor. अब नेचर का क्या मतलब होता है? नेचर का मतलब यह है कि बच्चे आपका कंडक्टर हो सकता है सिल्वर, आपका कंडक्टर हो सकता है एल्यूमिनियम, या आपका कंडक्टर क्या हो सकता है कॉपर हो सकता है, मे बी आपका कंडक्टर कोई फ्लूइड हो सकता है, कोई लिक्विड हो सकता है, ठीक है। ये सारे अलग अलग कंडक्टर होंगे और इन अलग अलग कंडक्टर के लिए भी रेजिस्टिविटी क्या होगी, अलग अलग होगी। ये कोई स्पेसिफाइड रीजन नहीं है, बट जैसे जैसे नेचर को आप चेंज करेंगे ये सारी चीजें भी क्या हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगे। अब इसी सिनेरियो को मैं कंटिन्यू करता हूं यहां पे, एंड कंटिन्यू करते हुए मैं एक नेचर की बात करता हूं, बड़ा ही कमाल का नेचर इसका आता है और उस नेचर को हम कहते हैं रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी। और इसको शो करते हैं, ये जो आप P जैसा सिंबल देख रहे हैं इसको P नहीं बोलते मेरे बच्चे, इस सिंबल को हमेशा कहा जाता है रो, ROW, रो जो इसका नेम होता है, रो इसका नेम होता है, इसको रो कहा जाता है, ठीक है, रो बुलाया जाता है इसको, ठीक है, rho is the name. Okay, very well, you got the name. Let's begin over here. Resistivity क्या होती है? रेजिस्टिविटी एक्चुअल में एक तरीके का नेचर होता है किसी का। क्या होता है? नेचर होता है किसी भी कंडक्टर का। कैसा नेचर? ऐसा नेचर जिससे वो क्या करता है, nature of showing resistance, nature of showing resistance, कि कोई कंडक्टर कम रेजिस्टेंस शो करेगा, कोई कंडक्टर ज्यादा रेजिस्टेंस शो करेगा, एंड that characteristics और that nature और that phenomena is known as resistivity. Symbol होता है रो। मेरे ख्याल से आप यहां से इसको समझ गए होंगे। मैथमेटिकली इसको कैसे निकालते हैं, तो मैथमेटिकली जब हमें किसी भी सब्सटेंस के लिए कैलकुलेट करनी हो रेजिस्टिविटी रो, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक क्यूबिकल शेप लेते हैं, क्यूबिकल शेप, ठीक है। ऐसे हम एक क्यूब बनाते हैं और उस क्यूब के लिए हम ये ध्यान रखते हैं कि इसकी जो सारी की सारी साइड होंगी वो कितने की होंगी, 1 मीटर की होंगी। और इस 1 मीटर में से जब भी कोई करंट यहां से पास करके जाता है तो वो उस सब्सटेंस की, जैसे सब्सटेंस किसका हो सकता है, मे बी आपका जो सब्सटेंस है वो कॉपर हो सकता है, एल्यूमिनियम हो सकता है, सिल्वर हो सकता है, लकड़ी हो सकती है, तांबा हो, कोई भी अनदर मेटल हो सकती है, आयरन हो सकता है, cobalt, nickel, whatever it can be, कुछ भी हो सकता है। तो उसका क्यूब लेंगे और उसके बाद में हमारे पास में कांस्टेंट नंबर आता है, उस नंबर को हम क्या कहते हैं, रेजिस्टिविटी कहते हैं। अब देखो रेजिस्टेंस की यूनिट होती है हमारे पास में ओम, जब इसकी एसआई यूनिट की हम बात करेंगे तो रेजिस्टेंस की यूनिट हमारे पास में क्या होती है, ओम होती है। और फिर ये पास करके जा रहा है किसमें से, 1 मीटर डिस्टेंस में से पास करके जा रहा है, तो ओम के साथ में हम किसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, मीटर को मल्टीप्लाई कर देते हैं। एंड this ohm metre, जिसको सिंबॉलिकली हम लिखेंगे ओम एंड मीटर, ये क्या होती है, हमारी रेजिस्टिविटी की यूनिट होती है। I hope आप रेजिस्टिविटी की यूनिट को समझ गए होंगे। एक छोटा सा कंसेप्ट जो हमारा बीच में रह गया था, जिसके लिए मैंने कहा था कि हम नेक्स्ट क्लास में इसको पक्का डिस्कस करेंगे, and that concept is the VI graph. ये एक VI graph होता है और अकॉर्डिंग टू ओम लॉ जो है इस ग्राफ को बनाया जाता है, and this is the most important graph. इसमें हम क्या करते हैं, हम दो एक्सिस हम लेते हैं, ठीक है, और एक्सिस में एक तरफ 0.1 तरफ हम लेके चलते हैं हमारा करंट I, जो कि किसमें होता है, हमारा हमेशा होता है एम्पियर में। दूसरी तरफ हम लेके चलते हैं वोल्टेज, जो कि किसमें होती है, हमारी हमेशा वोल्ट्स में होती है। वैसे तो इसके नंबर अलग अलग होते हैं, हम एक स्टैंडर्ड नंबर मान लेते हैं, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे 1 मान लिया, 2 मान लिया, 3 मान लिया, 4 मान लिया। उसी तरीके से यहाँ पे हम नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए 10 मान लिया, 20 मान लिया, 30, 40, 50, ऐसे हमने नंबर मान लिए। अब कंडीशन क्या थी कि V जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है I के, कि I जितना बढ़ेगा V भी उतना ही बढ़ेगा। अगर I का एक इंटरवल चेंज होता है तो V का भी कितना इंटरवल चेंज होगा, एक चेंज होगा। यहां 1 के लिए क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा, 2 के लिए जैसे मान लो 20 आ जाएगा, 3 के लिए 30 आ जाएगा। और जब आप इन सारी लाइन को मिलाएंगे तो ये आपको क्या देगी, एक स्ट्रेट लाइन देगी, ठीक है। ये आपको क्या देने वाली है, एक स्ट्रेट लाइन जो है आपको यहां पे मिलने वाली है। I hope आप इस कंसेप्ट को समझ गए होंगे। This is the VI graph. Okay, let's move to the next slide and see what is next. Next क्या है, नेक्स्ट आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स आती हैं हमारी रेजिस्टिविटी की। तो रेजिस्टिविटी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है वो मैं आपको वर्बली बता देता हूं कि रेजिस्टिविटी किसी भी सब्सटेंस की जो होती है वो सिर्फ टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, सिवाय टेम्परेचर के दूसरी किसी चीज के ऊपर वो डिपेंड नहीं करेगी। ये बड़ा ही कॉमन सा कंसेप्ट है। इसके अलावा रेजिस्टिविटी की बहुत ज्यादा अलग से कोई बेसिक, इनके अलावा कोई अलग से प्रॉपर्टी नहीं है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं हमारे जो काम की चीजें आएंगी, that is the combination of resistances. Next मैं हेडिंग की बात करता हूं, that is nothing but the combination of resistances, कि आप रेजिस्टेंस को कंबाइन किस तरीके से करेंगे। कंबाइन बेटा हम दो ही तरीके से करते हैं। कैसे कॉम्बिनेशन, एक तो हमारा होता है Series combination और दूसरा जो हमारा होता है वो होता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। दो कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे, सीरीज पढ़ेंगे और पैरेलल पढ़ेंगे। शुरुआत करते हैं हमारे Series combination से। तो Series combination कहते किसे हैं, होता कैसे है, वो हम जान लेते हैं यहां पे, ठीक है। So the very first is the series combination. This is nothing but the series combination. अब चलिए बात करते हैं कि series combination होता क्या कि सर आप तो नाम पे नाम लेते जा रहे हैं, ये नाम तो हमने बुक में भी देखे हैं, बट थोड़ा सा एक बार समझा दीजिए कि ये नाम एक्चुअल में होते हैं। सीरीज में क्या होता है बच्चे, सीरीज में जो कॉम्बिनेशन होता है वो हमेशा होता है end to end, end to end. पहला खत्म हुआ दूसरा जोड़ दिया, दूसरा खत्म हुआ तीसरा जोड़ दिया, तीसरा खत्म हुआ चौथा जोड़ दिया। कैसे जोड़ा सर? ऐसे देख लीजिए, एक लाइन में हम जोड़ेंगे। ये हमारा पहला रेजिस्टेंस, ये यहां पे आके खत्म हो गया, ठीक है। ये हम पहले रेजिस्टेंस को क्या मान लिया, R1 मान लिया। सिमिलरली यहां पे आ जाएगा दूसरा रेजिस्टेंस R2, जैसे ही इसका एंड खत्म हुआ यहां पे तीसरा रेजिस्टेंस लग जाएगा R3, और इसी तरीके से ये जो सीरीज है यहां पे चलती रहेगी, ठीक है। अब रेजिस्टेंस हम लगाएंगे तो अकेले रेजिस्टेंस को तो छोड़ेंगे नहीं, तो थोड़ा सा यहां पे कैलकुलेशन के लिए हम लगा देते हैं एक बैटरी, हम यहां पे लगा देते हैं, ठीक है। और इस बैटरी की वोल्टेज हम मान लेते हैं कि वो इसका बैटरी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमने V लिख लिया। यहाँ पे जो वोल्टेज हमने क्या मान ली, V मान ली। और जब भी series combination की बात करेंगे then जो हमारा टोटल रेजिस्टेंस होता है, टोटल रेजिस्टेंस series combination का, जिसको आप लिखते हो यहां पे RS, वो कितना होता है बच्चे, वो होता है R1 plus R2 plus R3, यानी क्या होता है, अल्जेब्रिक सम होता है सारे रेजिस्टेंसेस का। अब ये तो हमें भी पता है सर, लेकिन आया कैसे, ये तो आपने कह दिया कि इनका सम होता है, मान लिया, लेकिन ये टर्म आई कैसे? तो चलिए अब वही पढ़ते हैं कि सारी टर्म एक्चुअल में आई कैसे। कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेट कैसे करेंगे, थोड़ा सा हम जो है यहां से फिगर की हेल्प लेंगे मेरे बच्चे। क्या हेल्प लेंगे कि हम ये मानते हैं कि इसके शुरुआती एंड पे यहां पे जो करंट होगा, R1 पे भी वही करंट होगा, R2 पे भी वही करंट होगा और R3 पे भी वही करंट होगा। तीनों पे करंट जो होता है series combination में हमेशा करंट क्या होता है, बराबर होता है, ये हमें मान के चलना है। तो चलिए बात करते हैं कि जब भी हम किसी सर्किट की बात करेंगे बच्चे, तो जितनी वोल्टेज हमने दी है, जितनी वोल्टेज हमने दी है टोटल वोल्टेज उसके बराबर रहेगी, उससे ज्यादा नहीं रहेगी। वोल्टेज हमने कितनी दी, V हमने दी, ठीक है। अब यहां पे देखो, पहले रेजिस्टेंस के लिए मैं वोल्टेज मान लेता हूं V1, दूसरे के लिए मान लेता हूं V2, तीसरे के लिए मान लेता हूं V3। तो जो हमारी टोटल V होगी वो किसके बराबर होगी, वो होगी V1 plus V2 plus V3। अब फ्रॉम Ohm's Law, थोड़ा सा मदद ले लेते हैं from Ohm's law. Ohm is the person की चलो भाई ठीक है मैं हेल्प कर देता हूं। हेल्प क्या है कि V is equal to IR होता है सर, ठीक है। तो V1 कितना हो जाएगा जी, V1 हो जाएगा जी IR1, और V2 हो जाएगा IR2, और V3 हो जाएगा IR3। तो हम क्या करते हैं, तीनों को क्या करना है, कंबाइन करना है, इसी इक्वेशन में वैल्यू रख देनी है। Then V is equal to क्या आ जाएगा मेरा बच्चा, V is equal to जो IR था वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा IR1 plus IR2 plus IR3। अब इस IR is equal to अगर मैं I यहां पे कॉमन ले लूं तो अंदर बचेगा बच्चे R1 plus R2 plus R3। तो I से I में दोनों साइड जो है मैं कैंसिल कर देता हूं, राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड पे, और हमारे पास में आ जाएगा R is equals to R1 plus R2 plus R3, और ये हमारा हो गया कंप्लीट फॉर्मूला। और अगर हमारे पास में n resistances हों फॉर n resistances. ये टर्म कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी R is equal to R1 plus R2 plus R3 plus, इसी तरीके से हम जोड़ते हुए चलेंगे, कहां तक चलेंगे, Rn तक चलेंगे। जो हमारा nth resistance होगा उसको भी जो है हम लोग इस सीरीज में ऐड कर लेंगे। I hope आपको ये चीज समझ आ गई होगी। अगर समझ आ गई है तो बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की तरफ, जो कि इसका लास्ट कॉन्सेप्ट है, combination of resistances in parallel. Parallel combination की बात करेंगे। Okay, so let's talk about the parallel combination. अगर बीच में कहीं कोई डाउट रहता है या कोई पॉइंट आपको रहता है कि सर ये चीज थोड़ी सी हमें समझ नहीं है, आप थोड़ा और एक्सप्लेन कीजिए, then don't mind, नीचे कमेंट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है साथ में होता है, आप वहां पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, we will answer you, don't get bother. Okay.